Hello all of you and welcome to one more video. Guys, इस वीडियो में हम IRMS के अपडेट जो आया है उसके ऑथेंटिफिकेशन के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि इन्फॉर्मेशन क्या है वो आप सभी को पता चल गई होगी। अभी तक बहुत सारे यूट्यूबर्स ने इस पर बहुत सारी वीडियोस बना दिए हैं, लोगों ने तो इसका फ्यूचर प्लान भी बता दिया है, क्या कैसे होने वाला है वो भी बता दिया है। तो मैं सिर्फ यहाँ पे आपको ये बताने वाला हूँ कि ये एक, जो इन्फॉर्मेशन आई है कितनी ऑथेंटिक है। तो पहली बात तो ये एक व्हाट्सएप फॉरवर्ड है, ये आप याद रखिए, एक व्हाट्सएप फॉरवर्ड है। कुछ दिनों पहले मेरे भी व्हाट्सएप पे आया था कि ऐसे ऐसे होने वाला है एंड ये पॉलिसीज़ रहेंगी। तो, बट अगेन एक व्हाट्सएप फॉरवर्ड है तो हम इस पर ट्रस्ट उतना करें या ना करें वो अभी भी uh, हमें क्लियर नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि इन्फॉर्मेशन तो कोई भी रैंडम आदमी लिख के दे सकता है, ठीक है, वो भी ऐसे टॉपिक पे जो काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्शियल है। तो समझते हैं इस इन्फॉर्मेशन में है कहाँ, एंड अगेन इसका सोर्स कहाँ जाता है, फ्रॉम आर ऑनरेबल मिनिस्टर, उनसे इसका सोर्स कहा जाता है कि उन्होंने ये इन्फॉर्मेशन दी है। But again as it was a WhatsApp forward, तो हम इस पर ट्रस्ट करें या ना करें अभी तक ये क्लियर नहीं हो पाया है। समझते हैं क्या बोल रहा है ये। बेसिकली रेलवेज़ में जो departments अलग-अलग थे उनको मर्ज करने का प्लान किया गया था, लेकिन अभी बता रहे हैं कि इंडिविजुअली रहेंगे क्योंकि इंडिविजुअली ही उनकी स्ट्रेंथ अच्छी रहती है। पहले बोला जाता था कि इंडिविजुअल है इसलिए वीक है, तो एकदम ही अपोजिट वे है ये एक तरीके से। IRMS जो है सिर्फ हायर लेवल जीएम मेंबर्स में इंप्लीमेंट होगा। खैर मेंबर्स तो department वाइज हुआ करते थे, तो ये एक अच्छा मूव रहेगा। लेकिन जीएम्स की अगर मैं बात करूं तो जीएम्स तो ऑलरेडी अलग-अलग सर्विसेज से आते थे। जैसे रिसेंटली हमारे जितने भी जीएम चेंज हुए हैं वो कभी कोई मैकेनिकल से था, कोई सिविल से, कोई ट्रैफिक से, and so and so. Same goes with DRM. DRM भी अलग-अलग सर्विसेज से आते हैं। एएम या फिर मेंबर्स जो है वो रिस्पेक्टिव सर्विसेज के होते हैं। तो ये एक चेंज हो सकता है मेंबर्स एंड एएम का, बट ये बहुत ही बहुत ऊपर लेवल पे है। हमें जो इस वीडियो को देख रहे हैं बेसिकली वो ऐसे लोग हैं जिनको फिलहाल रेलवे में जॉब चाहिए as at junior scale level, मतलब एंट्री लेवल पे। उनके लिए ये कहा गया है कि IFS, actually this is not IFS, again बहुत जगह पे IFS आपको मिला होगा, IFOS होता है वो, Indian Forest Services, not Indian Foreign Services. Forest Services के तरह एग्जाम होगी आपकी, प्रीलिम्स रहेगी। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ guys, notification will be out in two to three months. अभी इस इंफॉर्मेशन पे हमें यकीन रखना है कि नहीं, ये कैसे पता चलेगा? नोटिफिकेशन अगर टू टू थ्री मंथ में आता है, अगर मिनिस्टर हमारे कहते हैं कि ये सच में आ, होने वाला है, तो नोटिफिकेशन सच में आएगा, ठीक है। अगर ये एक फेक न्यूज़ है तो नहीं, आप एक्सपेक्ट मत कीजिए कि नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है। तो ये याद रखिए, अगर ये रियल इन्फॉर्मेशन है तो नोटिफिकेशन यूपीएससी के थ्रू आएगा। एंड जब नोटिफिकेशन आएगा तभी हमें क्या करना है, अपनी प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी समझनी है, ठीक है। मैं आपको फिर से बता दूं कि किसी भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में कोई भी डिसीजन अगर होता है तो उसका एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट आता है। वो प्रॉपर डॉक्यूमेंट जब तक नहीं आता तब तक हमें उस इन्फॉर्मेशन पे यकीन नहीं करना चाहिए, क्योंकि आपको इन्फॉर्मेशन यूट्यूब पे तो हज़ारों लोग कुछ भी बता देते हैं। पीछे तो एक रिस्पेक्टेड अच्छे खासे प्रोफेसर है, उन्होंने बता दिया था कि ईएससी से हो गया, आपका भला हो गया, भगवान ने हमारी सुन ली, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, ठीक है। तो फेक न्यूज़ थी, फेक न्यूज़ के वजह से अपना प्रिपरेशन गोल, अपना स्ट्रेटजी चेंज मत कीजिएगा इस। तो बॉटम लाइन यही रहेगी कि टू टू थ्री मंथ्स तक हमें वेट करना है इस एग्ज़ाम का जो नोटिफिकेशन है प्रॉपर, जिसमें आपका शेड्यूल क्या है, सिलेबस क्या है, किसने कौन सा ऑप्शनल लेना है, नॉन, ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी। एक चीज़ आपको बताता हूँ, I F O S का पैटर्न क्या होता है। पहली बात तो प्री तो आपकी सिविल सर्विसेज वाली ही होगी, G S one and G S two paper होगा, सी सैट रहेगा एंड जी एस वन रहेगा, या फिर general studies and C SAT रहेगा, ठीक है। आपको वो अगर आप ये प्रिपरेशन कर रहे हो, इसका प्रिपरेशन कर रहे हो, देन आपके पास अच्छे खासे ऑप्शन है। एक तो जो प्रॉपर सिविल सर्विसेज की जो सर्विसेज है उनका ऑप्शन रहेगा, I F O S का तो रहेगा ही, है ना, I R M S जो अभी और एक चीज़ इसमें जुड़ गई है उसका आपको ऑप्शन रहेगा। अगर मैं मेंस की बात करूँगा, इस मेंस इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया है कि मेंस ही ऐसी चीज़ है जो आपका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा ये गारंटी करती है। Goes same goes with engineering services, same with all other services. Prelims के मार्क्स क्वालिफाइंग रहेंगे। इंजीनियरिंग सर्विसेज में पहले वो ऐड हुआ करते थे, शायद शायद नहीं, हंड्रेड परसेंट यहाँ पे प्रीलिम्स के मार्क्स जो है क्वालिफाइड रहेंगे अगर हम इस इंफॉर्मेशन के हिसाब से ही आगे बढ़ते हैं तो। ओके, इसमें मीन वाइल टू थ्री मंथ में कुछ ना कुछ चेंजेस भी लोग ला सकते हैं। ओके, समझते हैं गाइस, मेंस के लिए जनरल इंग्लिश, जनरल नॉलेज तो आपको करना पड़ेगा। वेटेज काफ़ी अच्छा खासा है, सिक्स हंड्रेड मार्क्स। सबसे इंपॉर्टेंट हम यहाँ आते हैं कि अगर जैसे यहाँ बोला गया था इस इंफॉर्मेशन में कि department वाइज ये एग्जाम्स होंगे, मतलब सिविल वाला बंदा जो है सिविल का पेपर लिखेगा, मैकेनिकल का नहीं लिखेगा या इलेक्ट्रिकल का नहीं लिखेगा। तो गाइस यहाँ पे देखो आप ऑप्शनल जो है दो है एंड हर एक ऑप्शनल के दो पेपर है। अगर मैं सिविल सर्विसेज का ऑप्शनल का पैटर्न अगर मैं देखूं, सिविल सर्विसेज में जो ऑप्शनल होता है उसमें जनरली जैसे मैकेनिकल का देखूं तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग वन का एक पेपर होता है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग टू का एक पेपर होता है, सेम गोज विद इलेक्ट्रिकल या सिविल। तो ये पेपर तो यहाँ फिट हो गया, ये पेपर यहाँ फिट हो गया। दूसरा ऑप्शनल कौन सा होगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये सारी चीज़ें जो है यूपीएससी डिसाइड करेगा, जो गवर्निंग बॉडी है वो डिसाइड करेगी। ओके, इसी के बाद हमें जो है प्रिपरेशन स्ट्रेटजी प्लान करनी ज़रूरी है। जनरली आईएफओएस के जितने भी ऑप्शनल्स हैं उनमें आप देखेंगे तो कॉम्बिनेशंस बनाए हुए हैं। मतलब अगर आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग लेते हो तो आपको आप ये वाला ऑप्शनल नहीं ले सकते, आप इनमें से ले सकते हो, या फिर आप सिविल लेते हो तो ये नहीं ले सकते, एग्रीकल्चर लेते हो तो ये नहीं ले सकते, लाइक दिस। तो मेरे बहुत से फ्रेंड्स हैं जिन्होंने ये I F O S services में मैकेनिकल इंजीनियरिंग ऑप्शनल वन लिया था एंड ऑप्शनल टू में वो फॉरेस्ट्री या फिर एग्रीकल्चर के साथ आगे बढ़े एंड uh, अभी सक्सेसफुली उस सर्विसेज में एंटर कर गए। तो ये चीज़ें जो है अभी भी काफ़ी कंफ्यूजिंग है कि ऑप्शनल टू क्या रहेगा। ऑप्शनल वन तो हमें हमारा जो पेरेंट department रहेगा उसी से कराना है, ठीक है। तो अगर इस इंफॉर्मेशन का अगर हम ऑथेंटिफिकेशन देखते हैं, जैसे मैंने पहले ही बताया व्हाट्सअप फॉरवर्ड है, एंड अगर ये सब कुछ सही रहा तो ये चीज़ होगी। ऑप्शनल टू के बारे में अभी भी एम्बिग्विटी रहेगी, वो क्लियर होगा जब नोटिफिकेशन आएगा। ओके, मीनवाइल और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि टू, टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए यूपीएससी ने अपना कैलेंडर रिलीज़ कर दिया है। प्रीलिम्स जो है वो अट्ठाईस पाँच को होने वाली है। तो जब इसका फॉर्म फिलिंग होगा, एप्लीकेशंस होंगे अराउंड फेब में, तभी इनको ये सारी चीज़ें देनी पड़ेंगी कि कौन कौन से सर्विस के लिए या फिर आपको कौन से डिपार्टमेंट के लिए ऑप्ट करना है। अगेन department का नहीं बताऊंगा, department तो आपका मेंस के बाद होता है, लेकिन इसमें जो भी चेंजेस आने वाले हैं, मतलब आपके जो नए पैटर्न IRMS का इंट्रोडक्शन, ये सारा इनको इससे पहले करना ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें इससे पहले करना ज़रूरी है, तो ही आपको इन्फॉर्मेशन क्लियर रहेगी कि मैंने इस एग्जाम को फेस करना चाहिए नहीं करना चाहिए। Same goes with IFOS, again this thing is same, same he prelims होंगी, इसमें और एक तीसरा जुड़ जाएगा IRMS। तो ये चेंजेस आने ज़रूरी है, ये चेंजेस आते हैं तो ही आप 23 दे सकते हो, नहीं तो आप कंफ्यूजन, कंफ्यूजिंग स्टेट में ही रहोगे। प्रीलिम्स की बात हो रही है तो मैं एक रिकमेंडेशन यहाँ देना चाहता हूँ। This is one channel from my senior who has successfully cleared civil services exam and currently serving as an officer. तो आप जो है uh, इनका चैनल फॉलो कर सकते हैं, सिविल सर्विसेज के बारे में काफ़ी यूजफुल इन्फॉर्मेशन देते हैं ये। Link is in description, you can visit इस चैनल। मूविंग ऑन, अभी हमें यहाँ समझना है कि भाई ये सारा जो कन्फ्यूजन चल रहा है इसमें सर मैं करूँ क्या, मैं वेट करूँ या फिर मैं अभी से प्रिपरेशन चालू कर दूँ? तो गाइज आंसर क्लियर है गाइज, सबसे पहले आप सिक्योर हो जाओ। आपको रिक्वायरमेंट है एक अच्छे जॉब की, एंड अभी भी एक ऐसी एग्ज़ाम आपकी विसिनिटी में है जो आपको अच्छा फ्यूचर देती है, वो है GATE एग्जामिनेशन। आप GATE एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन करोगे, आप CSE के लिए सोच सकते हो, आप ESE के लिए सोच सकते हो, नया जो अभी आ रहा है IRMS उसका सोच सकते हो, ठीक है, जो पैरेलल एग्जाम्स होती है PSU की उनके बारे में सोच सकते हो, एमटेक सोच सकते हो, what not, आपके पास MBA सोच सकते हो, फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ भी GATE का स्कोर एक्सेप्ट।